आज जो हात्रस में गटना हुई है, ये कितनी दुखद है, कितनी हिर्दे विदारक है और आपकी दरफ से क्या निर्देश दिये गए हैं? देखे, गटना अत्यंत दुखद और हिर्दे विदारक है, अपराहन में तीन, साड़े तीन बजे के अंदर ये पूरा गटना करम गटित होता हुआ बताया जाता है, जन्पध हात्रस के सिकंद्रा राओ के अंदर एक पूरा हाथसा घटित हुआ है, वहाँ पर अस्थानिय आयजकों ने एक भोले बाबा का कोई आयुजन अस्थानिय गाओं में उनके द्वारा सत्संग के आयुजन के माध्यम से किये जाते रहे हैं, और अस्थानिय भक्तक उस कारिक्रम में भाग लेते हैं, उस समय जब मंचिय कारिक्रम संपन्न हो चुका होता है, तो बताते हैं कि जब सत्संग के प्रवचन करता वहां से मंच से उतर रहे थे, तो उनकी तरफ अचानक भक्तों की भीड उन्हें चूने के लिए उधर जा रही थी, और सिवादार के दोरा रोकने पर यहादसा वहां पर घटित हुआ, इस पूरे मामले की जाच के लिए हम लोगों ने एडिस्नल डी जी आगरा के अध्यक्सता में मंडला युक्तो अलीगड को सामिल करते हुए एक टीम बना करके उन्हें अविलंब रिपोर्ट उपलब्द कराने के देखते हुए प्रदेश के मुख्य सचिव और डीजीपी वहीं पर कैम्प कर रहे हैं, प्रदेश सरकार के तीन मंत्री चौधरी लक्षिमी नार्यण जी, से संदीप सिंग जी, से असी मरुन जी, तीनों लोग वहां पर घटना स्तल पर ही कैम्प करके गायलों को उपचार आधी की बिवस्था में लगे हुए हैं, आधणिय प्रदान मंत्री जी ने भी और आधणिय ग्रह मंत्री जी ने भी इस घटना पर अपना गहरा दुख व्यक्त करते हुए, सोक संतप्त परीजनों की परती अपनी संविदना व्यक्त की है और भारत सरकार ने भी और राज और गंभी रुप से गायल परिवारों की नागरिकों की विली भी पचास पजाश ज़ार रुपे की साहिता की गोशना की है। राज्य सरकार इस पूरी घटना की तह में जाएगा। यह हादसा है या साजिस। यह भी हम इसकी तह में जाकर के इसको देखेंगे।